का पिछले एपिसोड का एंड हो गया था, अब नया एपिसोड यहीं से स्टार्ट होता है। फर्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है वो मतलब जो मतलब लड़की होती है वो खाना बना रही होती है और खाना बन चुका होता है और वो खाना खाने के लिए कहती है यून ही। फिर वो कहती है आपको खाना कैसा लगा मुझे बताइए, और फिर वो खाना पचने लग जाती है। और वैसे वो पूछती है मतलब अपने ली से कि वैसे आप ये बताओ फादर की आप क्या काम करते हो। फिर उसका जो फादर है मतलब जो अपना मेन कैरेक्टर ली, वो कहता है नहीं ज़्यादा कोई बड़ा काम नहीं है, मैं सिटी वर्क हॉल में काम करता हूँ। वो कहती है क्या पब्लिक ऑफिसर हो आप, मतलब एक ऑफिसर हो। वो कहता है हाँ मैं हूँ, मतलब वैसे तुमने इतना बड़ा सवाल मुझसे पूछा क्यों, और ये वैसे भी। और फिर वो कहती है मैंने आ, आपका काम तो बहुत ज़्यादा रिस्क का होगा ना, ऐसे वो कहती है, आप मुझे चिंता करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी आपके काम में। फिर वो ऐसा कह देती है, जो फिर वो थोड़ा ज़्यादा नहीं थोड़ी देर शांत होती है। फिर वो कहती है कि है ना वैसे डैड आप खाना खाइए, मतलब वो ऐसे खाना और ज़्यादा पचती है उसके लिए, बहुत ज़्यादा खाना होता है, एकदम देखने में टेस्टी होता है। वो मीट खरीद के लाया था उधर होटल में से, वही है। और फिर हमें उसके ऑफिस का सीन दिखा जाता है। उस ऑफिस एकदम बड़ा सा ऑफिस होता है, कोई छोटा मोटा ऑफिस नहीं होता, एकदम बड़ा। और फिर हमें एक घड़ी का सीन दिखा जाता है थोड़ी देर बाद। फिर हमारा सीन हमारे मेन कैरेक्टर पे जाता है, वो ऑफिस में पहुंच चुका होता है और वो कहता है गुड मॉर्निंग। और फिर वहाँ पे उसका जो सी मतलब जो उसका बॉस होता है वो कहता है लीडो जुआन तुम आ गए, तुम्हें अपनी सेहत का ध्यान रखना चाहिए था, तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया था मुझे पता चला, मगर तुम्हारी तबीयत ठीक तो है ना। फिर वो कहता है हाँ मेरी तबीयत ठीक है, इसलिए मैंने सोचा मैं आप सबसे मिलता जाऊँ, इसको इधर अपने मतलब ऑफिस में आ जाऊँ। वो कहता है कि तुम्हें अपनी सेहत का पहले ध्यान रखना चाहिए, काम वाम तो बाद में भी हो जाएगा मगर सेहत ज़रूरी है। फिर वो इतना कहता है, फिर वो अपनी सीट पे जाता है। वहाँ पे एक बंदा कहता है डोजुआन ये तुम्हारी सीट है, और फिर वो कहता है हाँ ये मेरी सीट है। फिर उसके बगल में एक बंदा कहता है तुम मुझे नहीं जानते होंगे, चलो मैं तुम्हें बता ही देता हूँ मैं कौन हूँ। फिर वो बंदा कहता है कि है ना मेरा नाम हाइसुका है, मतलब हाइसुका है, मैं तुम्हारा सीनियर हूँ, तुम मुझे अभी अभी मेरा ट्रांसफ़र हुआ है तो तुम मुझे जानते नहीं होंगे। तो वो कहता है हाँ मैं आपको नहीं जानता, तो तभी आपने बताया उसके लिए धन्यवाद। और फिर वो अपना वही बंदा ऑफिस का बॉस कहता है वो इतनी देर कैसे लगा सकती है। फिर वहाँ पे वो मतलब वो सीनियर कहता है उसका कि है ना वो एक ग्रेट हंटर है वैसे भी वो। और फिर वो बंदा कहता है वो बॉस, वो वैसे ज़्यादा कोई ग्रेट हंटर नहीं है, एफ रैंक की हंटर है। वो कहता है हाँ मुझे पता है, मगर है तो एक हंटर ही, थोड़े बहुत पावरफुल तो हो ही। और वहाँ पे सारे लोग देखते हैं क्योंकि वहाँ पे एक लड़की की एंट्री हुई होती है। वो लड़की मतलब आ रही हो आई थी, बहुत ज़्यादा थकी हुई होती है, ऐसा लगता है कि वो दौड़ के आई हो। फिर हमें देखा जाता है वो लड़की होती है वो आ जाती है, वो कहती है लगता है मैं लेट हो गई। फिर जो लड़की थी वो है ना चीफ से माफ़ी मांगती है कि है ना मुझे लेट हो गई। फिर जो चीफ होता है वो कहता है मुझे लगा था तुम आज आओगे ही नहीं। फिर वो कहती है कि ये सब मेरी गलती है, आज मैं लेट हो गई अपने घर के काम करने में। हमें इसका नाम भी बताया जाता है, ये येजिल चा है, ये एक ऑफिसर है, मतलब यहाँ पे न्यूली कॉन्ट्रैक्ट हंटर है। फिर उसका जो सीनियर होता है मतलब अपने मेन कैरेक्टर का, वो कहता है ये एक नई अपनी असिस्टेंट है, ये इसने अभी अभी कॉन्ट्रैक्ट साइन करके ये एक हंटर बनी है, इसके बारे में जानना जितना हो सके तुम जान सकते हो। और फिर जो हमारा मेन कैरेक्टर होता है वो उसके बारे में बोलता है कि ना ये न्यूली कॉन्ट्रैक्ट हंटर है। वो कहता है हाँ चलो मैं तुमसे इसे मिलाऊँ। फिर वो दोनों उसके पास आ जाते हैं। फिर वो कहता है कि ये एक अच्छी हंटर है, अभी अभी बनी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, तुम इससे बात करो और इससे पता लगाओ ये है कौन। और ये हमारी जो भी रिफ्ट का जो भी काम होता है सारा इसमें थोड़ी बहुत एक्सप्लोरेशन वो इसमें मदद करती है और इसका नाम चा ये झील है और ये एक हंटर है, मतलब वो ऐसा इसको पूरी एक्सप्लेनेशन बताता है। वो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं, वो कहता है अपने मन में ये तो एकदम पावरफुल लग रही है और फिर वो कहता है कि ना नाइस टू मीट यू, मुझे तुमसे मिलके अच्छा लगा। और फिर ऐसा कहती है, फिर दोनों किसी और देखते हैं हमारे सीनियर की तरफ। हमारा जो सीनियर होता है वो अलग ही मूड में होता है, वो देखा जाता है कि जो मतलब उन दोनों को ही देख रहा होता है। फिर वो कहता है कि हमारी जो सिचुएशन है वो अभी डिसाइड नहीं है क्योंकि अभी हम इतनी मुसीबत में है क्या बताएँ। फिर वो कहती है हाँ हमारी जॉब कोई ज़्यादा बड़ी नहीं है और वैसे भी ओरिजिनली जॉब है तो हम इस बात की कोई चिंता नहीं रखनी चाहिए। फिर हमें बताया जाता है जो हमारा मेन कैरेक्टर का जो सीनियर है वो कहता है हाँ थोड़ी चिंता की बात है। फिर हमें बताया जाता है कि वो बोलता है कि है ना हमारे जो साइड इफ़ेक्ट है मतलब जो जॉब से बाहर हमें उससे ध्यान रखना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि है ना ली तुम ठीक हो तो, तो तुम रहो, वरना तुम ठीक नहीं हो तो तुम जा भी सकते हो गुड जॉब करने के लिए। और फिर वो कुछ नहीं, वो कहता है मन में अरे यार पहले की तरह ये भी मुझे परेशान करने लग गए, चलो कोई बात नहीं ध्यान नहीं देता हूँ। वो कहता है हाँ मैं अपना काम करूँगा अभी, मैं नहीं जा रहा छुट्टी लेके। और फिर वो कह उस चीज़ का सीनियर कहता है अच्छा ये ओवर टाइम करने वाला है डोजुन, अच्छा वो अपने मन में पता नहीं क्या सोच रहा होता है। जो उसका चीफ होता है वो कहता है तुम बैठ जाओ अभी आराम करो, ऐसा वो उससे डोजुआन से कहता है। और फिर हमें बताया जाता है जो है ना मतलब वो जो सीनियर है वो हॉस्का से भी कहता है कि है ना तुम भी थोड़ी बहुत इसको बताओ। तभी वो ये सारी बातें सुन के हमारा जो मेन कैरेक्टर है वो पक जाता है। वो कहता है ये क्या क्या बातें कर रहे हैं, मेरे दिमाग से सारी ऊपर जा रही हैं और वैसे हमारी भी दिमाग से ऊपर जा रही है। फिर वो बोलता है कि मुझे अपना काम पे ध्यान देना चाहिए। और फिर वो सीनियर के साथ फिर सीन शिफ्ट होता है, फिर हमें बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स का सीन दिखाया जाता है जो कहीं पर होते हैं और जो हमारा मेन कैरेक्टर और उसका सीनियर होता है वो एक अलग ही जगह पे बैठे होते हैं। वो चीफ चीफ से बात कर रहा होता है, सीनियर जो चीफ से बात कर रहा होता है। वो कहता है जो हमारा नया बंदा है मतलब अभी जो तुम्हारा मतलब असिस्टेंट जिसका एक्सीडेंट हो गया था वो हमारी टीम का अच्छा मतलब वैसे तो बंदा ठीक है वैसे भी, और अभी जितनी बातें हो रही हैं सारी उसके चीफ के दिमाग से जारी होती हैं। और फिर हमारे यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और फिर हमें एक अलग ही जगह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो हमारा मेन कैरेक्टर लिए उसकी किसी से लड़ाई हो गई होती है। वो बंदा उससे कह रहा होता है तुम देखने से तो कहीं पब्लिक ऑफिसर नहीं लगते, तुम्हारी शक्ल पे तो बारह बज रही हैं, मतलब उसको उल्टा सीधा कहता है। और फिर उसने उसका कॉलर पकड़ रखा होता है। फिर हमारे जो लिए वो उसकी पता नहीं क्या पावर जनरेट होती है, उसके उसके पावर्स होती भी हैं या नहीं, हमें तो ये नहीं बताया गया। फिर हमें दिखाया जाता है वो बंदा थोड़ा रुक जाता है क्योंकि उसकी आंखों के सामने उसे दिखाया जा रहा था तुमने इस बंदे को अभी नहीं छोड़ा तो तुम थोड़ी देर में मर जाओगे, मतलब ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन सी लिस्ट आ रही थी, उसके सामने तीन सेकंड बचे थे। तो वो इतना सब देख के बहुत ज़्यादा डर जाता है। वो कहता है कि है ना मुझे मरना तो है नहीं, तो वो थोड़ा देर इंतज़ार करता है और वो कहता है नहीं मैं मर नहीं सकता। और जो हमारा बंदा है वो एकदम बैडस लग रहा होता है देखने में। और फिर वो बंदा है वो थोड़ी देर अपना अलग ही डायमेंशन में अपने आप को पाता है। वो कहता है मैं ये कहाँ पे हूँ। और फिर हमें दिखाया जाता है उसकी सांसें कंट्रोल से बाहर हो रही होती हैं। और फिर हमें बताया जाता है कि जो मतलब वो उसकी सांसों अंदर ही उसके कुछ और जा रहा होता है, वो बहुत ज़्यादा मतलब एकदम डर लग रहा था उसे वो एकदम। तभी उसके पीछे से एक बंदा निकलता है, उसके कंधे पे हाथ रखता है, हैंजुंग क्या हो गया, और वो नीचे गिर जाता है। मतलब वो बंदा जिसने हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर हाथ डाला था।
और वहाँ पे एक लड़की होती है, वो शायद एक लड़की होती है, वो कहती है हैंजुंग तुम ठीक तो हो ना? और वो नीचे गिर जाता है और इतने में उसका टॉयलेट निकल आता है। और ये सब देख के सारे लोग एकदम हंसने लग जाते हैं। वो मन में तो मतलब वैसे तो नहीं हँसते, मतलब देख के हैरान थे कि इसकी इतनी जल्दी टॉयलेट कैसे निकल गया और ये इतने जल्दी डर कैसे गया। और जो जो लड़की है मतलब एफ रैंक की हंटर, वो चा वो भी दिखाई जाती है हमें। और जो हमारा मेन कैरेक्टर है वो थोड़ा मतलब एकदम सांस लेता है और वो कहता है, ओ लगता है तुम मुझसे कोई गलती हो गई, तुम शायद तक इतने गिर क्यों गए और तुमने ये कर क्या दिया। और जो हमारा ली है उसकी आँखें देख के तो इतना खतरनाक लग रहा होता क्या बताएँ। और फिर हमें बताया जाता है हैंग जुंग की लो लाइफ। फिर हमें तो यही पता जाता है कि हैंग जुंग की लो लाइफ है जो, क्योंकि है ना वो एक हंटर है और वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। हमें पता जाता है उसने हमारे मेन कैरेक्टर पे हाथ डाला और फिर वो नीचे गिर गया और उसका टॉयलेट निकल गया। इसलिए मेन कैरेक्टर हमेशा पावरफुल ही होते हैं। और वो उसकी तरफ हाथ करता है, बोलता है कि खड़े हो जाओ, तो कुछ गलत है, वो बेचारा और डर जाता है कि कहता है यार अब पहले तो ये मुझे मारने की धमकी दे रहा था, अब तो ये मुझे सही में मार डालेगा। और ये सारे लोग देख के इतने ज़्यादा हैरान थे, कह रहे थे यार क्या बेइज्जती करा रहा है एक ऑफिशियल पब्लिश पे। और वो लड़की होती है जो चाह वो वो उसके साथ है ना अपने मेन कैरेक्टर ली के साथ एक रिफ्ट में आ जाती है। उस रिफ्ट का सीन दिखाया जाता है, वो दोनों उस रिफ्ट के अंदर होते हैं और वो कहते हैं कि ये नई रिफ्ट है जो अभी अभी खोली है, इसके अंदर गॉब्लिन हमें दिखाई नहीं दे रहे, बहुत सारे मॉन्स्टर्स होते हैं, वैसे तो हमें कहीं दिखाई नहीं दे रहे। फिर वो कहते हैं कि है ना हाँ मुझे भी लग रहा है इंटरेस्टेड है, मतलब यहाँ पे कोई भी ज़्यादा पावरफुल मॉन्स्टर नहीं है। फिर वहाँ पे दिखाया जाता है एक गॉब्लिन का सीन और फिर हमें बताया जाता है कि है ना वो बोलता है कि हाँ अब मेरे को सिस्टम में करना होगा। और फिर वो पता नहीं अपने मोबाइल से कोई छेड़ा-छाड़ी करता है और उसमें वो रजिस्टर करता है रिफ्ट का नाम, शायद तक ऐसा ही कुछ होता है। और हमें फिर ये बताया जाता है यहीं पर ये एपिसोड एंड हो जाता है। ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और थैंक्स फॉर वॉचिंग।